इंडियन तीज में लीग के 15 सीजन का 64 मैच बीवाई पाटल स्टेडियम पर खेला गया जहां पर करो या मरो के मैच मैच दिल्ली कैपिटल की दीम कमकाबला पंजाब किंग से हुआ आईपिल 2022 के प्ले आफ में पहुँचने की उमीद को जिन्दा रखने के लिए दोनों ही टीमों को इस मैच में दो अंकीत दरकार थी लेकिन दिल्ली कैपिटल ने पंजाब किंग्स के खिलाफ इस मैच में 17 रनों से जीत हासिल कर इस सीजन पहली बार लगातार दो मैच में ज 17 रनों से जीत दर्ज की और पॉइंट स्टेवल में टॉप फोर में जगा बना लिया दासर दिल्ली कैपिटल्स ने पहले बैटिंग करते हुए 189 का स्कोर बनाया था लो स्कोर को बचाना मुश्किल था लेकिन दिल्ली के बॉलर्स ने धमाल मचा दिया पंजाब किंग्स 20 सोवर में सिर्फ 142 रनी बना पाई 17 रनों की जीत के साथ दिल्ली कैपिटल्स के 14 पॉइंट हो गए हैं वहीं अगर पॉइंस टेबल और प्लेयोफ की बात करें तो गुजरा टाइटन पहले ही क्वालिफाई कर चुकी है लड़ाई बाकी तीन स्थानों के लिए राजिस्त चुरुआत मिली थी लेकिन टीम उसका फायदा नहीं उठा पाई जौनी बैस्टो ने 28 रनों की तेज पारी खेली साथ ही शिकरदमन ने 19 रन बनाए लेकिन 38 के स्कोर पर जैसे ही पहला विकेट गिरा उसके बाद तो विक्टो की चड़ी लग गई डिली कैपिटल्स की इस मिचल मार्शल ने एक बार फिर दिली के लिए दमाका किया और 48 बॉल में 63 रनों की पारी के लिए इस दोरान मार्श ने चार चौके और तीन चक्के जमाए इस खबर में फिलाल इतना ही बनरिया बनिडिया हिंदी के साथ